हार्दिक की एक सलहा दिनेश कार्थिक का हो गया भला नमस्कार मैं हूँ अभिशेक्तियागी जी हाँ चोथे T20 मुकाबले में साउथ अफ्रिका के खिलाप दिनेश कार्थिक ने कमाल की भल्लेबाजी की अर्दशतक लगाया अर्दशतक लगाकर कई रिकोर्ड अपने नाम क किये अपने टीम को जिताया लेकिन क्या आपको पता है कि दिनेश कार्थिक को जो आर्दशतक मिला है जो T20 किर्केट का पहला आर्दशतक मिला है वो हार्दिक पांडिया के एक सलहा के बाद मिला रसल आप लोगों को सबसे पहले जानकारी हम दे दे कि दिनेश कार्थिक के T20 करियर का ये पहला अर्दसतक था इससे पहले दिनेश कार्थिक T20 करियर में अर्दसतक नहीं लगा पाई थी लेकिन अब जब दिनेश कार्थिक ने पहला T20 अर्दसतक लगाया तो इसके पीछे हार्दिक पांडिया की एक बहुत बड़ी सलाह थी ये कार्थिक ने खुद मेट के बाद जब उन से पूछा गया कि आप क्रीज में अंदर गय थे दिख का keep ने कहा कि जब मैं अंदर गया और खेलने के लिए ता उस वक्त हेली पांडिया मुझे एक सलहा दी. हुर्दिग पांडिया ने कहा कि क्रीज पर टिक कर खेलना, जल्द-बाइजी मत करना, आउट मत होना, इस स्क्रिट में रुन स्कू हैं, रुन हमारे बन जाएंगे पैनिक करने की जरुरत नहीं है. दिनेश कार्टिक निका हा कि हा रदिग पांडिया की सलह मेरे काम आई मैंने क्रीज पर शुरुवात में थ्वा टिक कर खेला समहल कर खेला गेंद को देख कर खेला और उसके बाद में बड़े-बड़े शॉर्ट्स लगाया और टीम इंडिया को बड़े स्कोर तक पहुंचाया तो यह हार्दिक पांडिया की जो सलह थी दिनेश कार्थिक को मैदान में आते ही वो कही ना कहीं दिनेश कार्थिक के काम आ गई और दिनेश कार्थिक ने शुरुवात में कुछ गेंदे संभल कर खेलते हुए बाद में बड़ा स्कोर बनाने में एहम भूमी का निभाई तो यह जाहिड तोर पर दिनेश कार्थ पैले हैंपे पारतिक से पहले हर्डिक पांडिया मैंदार में ते उन्हें पता था पिछ का स्वभाव कैसा है कि पफा जी तरह किया रही है क्योंकि दोहरा उचालता पिछ पर हमने देखा थे कोई गेंट नीचे थी कोई ऊंची थी इसलिए उस बात को समझते हुए हार्दिक पांडिया ने दिनेश कार्थिक को समझाया और दिनेश कार्थिक ने फिर अर्ग्षा तक लगाया अपने टीम को जिताया तो आपका दिनेश कार्थिक और हार्दिक पांडिया को लेकर इस खबर पर क्या कहना है हार्थिक की सलहाग पढ़ ले आपका क्या कहना और धिनेश कार्थिक की पारी को आप किस तरीकी से देखते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो चलेगे तो लाइक करिएगा शेर करिएगा चैनल को सब्सक्राइब जरू करिएगा